Hello student, आज हम discuss करेंगे 2nd year का 3rd chapter, Science in Ancient India. इसके writer है, जवाहरलाल नहरू. इस वीडियो में हम इस chapter की summary and question answer discuss करेंगे. तो चलिए सबसे पहले इसकी summary देख लेते हैं. Science in Ancient India, प्राचीन भारत में विज्ञान. जवाहरलाल नहरू was an Indian anti-colonial, nationalist, secular humanist, social democrat, statesman and author, who was a central figure in India during the middle of the 20th century. जवाहरलाल नहरू एक भारती उपनिवेश विरोधी, राष्ट्रवादी, धर्मनिर्पेक्ष, मानफ्तावादी, सामाजिक लोगतंत्रवादी, राजनेता और लेखक थे, जो बीसवी शताबदी के मध्य में, भारत में एक केंद्रिय व्यक्ती थे. नहरू was a principal leader of the Indian nationalist movement in the 1930 and 1940. नहरू 1930 और 1940 के दशक में, भारतीय राष्ट्रवादी आंदोलन के एक प्रमुक्ष नेता थे. जवाहलाल नहरू was the first prime minister of India, and a central figure in Indian politics before and after independence. जवाहलाल नहरू भारत के प्रथम प्रधान मिंत्री थे, और स्वतंत्रता के पूर्व और पश्चात की भारतीय राजमीती में केंद्रिय व्यक्तित्व थे. इन एंशेंट इंडिया, study of astronomy was merged into astrology. प्राचीन भारत में खगोल विज्ञान के अध्ययन को ज्योतिश में मिला दिया गया था. धन्वंतरी इस दी, legendary founder of Indian, science of medicine. धन्वंतरी भारतीय चिकित्सा विज्ञान के महांसन स्थापक है. उस समय की सर्वश्रेष्ट पुस्तके, चरग द्वारा चिकित्सा पर और सुश्रुद द्वारा शल्य चिकित्सा पर थी. इन पाथ्य पुस्तकों में बड़ी संख्या में रोगू, उनके निदान और उपचार का वर्नन है. Various surgical instruments and operations are mentioned by सुश्रुटर. सुश्रुट ने विभिन शल्य चिकित्सा उपकरनों और ओपरेशनों का उलेख किया है. Their approach was experimental and wounds were sterilized by fumigation, a technique of Ayurveda in which fumes of certain drugs were inhaled by the patient. उनका द्रिष्टिकों प्रयोगात्मक था और घावों को ध्ये द्वारा निश्फल किया जाता था. Ayurveda की एक तक्नीक जिसमें रोगी द्वारा कुछ दवाओं के ध्ये को सूंगा जाता था. In 3rd or 4th century BC there were hospitals for animals. This was probably due to influence of Jainism and Buddhism with their emphasis on non-violence. 3rd या 4th शताबदी सा पूर्व जानवरों के लिए अस्पताल थे. ये शायद जैन धर्म और बौद्ध धर्म के अहिंसा पर जोर देने के प्रभाव के कारण था. In mathematics some epoch-making discoveries were made in the field of mathematics in ancient India notably that of zero sign, decimal place value system, use of minus sign, and use of letters of alphabets in algebra to denote unknown quantities. प्राचीन भारत में गनित के खेत्र में कुछ युगांतर कारी खोजे की गई, जिनमें शून्य चिन्ह, दशमलव स्थान मान प्रनाली, रिंचिन्ह का उप्योग, और अग्यात राशियों को दर्शाने के लिए बीच गनित में अक्षरों के चिन्ह का उप्योग शामिल है उनके पास 10 की घात 18 तक बहुत उच्च अंकों के लिए संख्या नामों की एक लंबी श्रिंग खला थी, और समय का मिनित विभाजन था, जिसमें सबसे छोटी एकाई, एक सेकंड का लगभग सत्रहवा भाग था The old Indians had a vast sense of time in space. They thought in a big way. पुराने भारतियों को समय और स्थान की व्यापक समझ थी. उन्होंने बडे पैमाने पर सोचा. The vast period of geology, or distance of stars, was not a surprise to them. Because of this, background darwans and other theories could not create a turmoil in India, which they produced in Europe. भुविज्यान की विशाल अवधी या तारों की दूरी, उनके लिए कोई अश्चरे की बात नहीं थी. इस प्रिष्ट भूमी के कारण, डाविन और अन्य सिद्धान्त, भारत में एक उथल पुथल पैदा नहीं कर सके, जो उन्होंने यूरोप में पैदा की. चलिए अब इस चाप्टर के question answer को discuss करते हैं. Answer the following questions in 4 or 5 sentences each. निमनलिखित प्रशनों के उत्तर, 4 से 5 वाक्यों में दे. Question 1. Who is known as the legendary Indian founder of medicine? चिकित्सा के महान भारतिय संस्थापक के रूप में किसे जाना जाता है? Answer. धन्वंतरी is known as the legendary Indian founder of medicine. धन्वंतरी को चिकित्सा के महान भारतिय संस्थापक के रूप में जाना जाता है. Question 2. Who is the earliest person who wrote on medicine in ancient India? प्राचींग भारत में चिकित्सा पर लिखने वाला सबसे पहला व्यक्ति कौन है? Answer. The earliest person who wrote on medicine in ancient India was Charak. His book, Charak Sanhita, described the large number of diseases and gave methods of their diagnosis and treatment. प्राचींग भारत में चिकित्सा पर लिखने वाले सबसे पहले व्यक्ति चरक थे. उनकी पुस्तक, Charak Sanhita में बड़ी संख्या में रोगों का वर्नन किया गया है और उनके निदान और उक्चार के तरीके बताए गये हैं. प्राचींग भारत में चिकित्सा पर पुस्तकों के सबसे पहले लेखक कौन है? अंसर, Sushruta was the earliest writer of books on surgery in ancient India. In his book, Sushruta Sanhita, he has described various surgical instruments and various operations of limbs, abdomen and ICTC. Sushruta, प्राचींग भारत में शल्य चिकित्सा पर पुस्तकों के सबसे पहले लेखक थे. उन्होंने अपनी पुस्तक, Sushruta सहिता में विभिन शल्य चिकित्सा उपकरनों, अंगों, पेट और आँखों आधी के विभिन ओप्रेशनों का वर्नन किया है. Question 4. How were the wounds sterilized in ancient India? प्राचीं भारत में घावों को किस प्रकार निश्फल किया जाता था? Answer. In ancient India, wounds were sterilized by fumigation. In this method, fumes of some drugs were inhaled by the patient. प्राचीं भारत में घावों को धो द्वारा निश्फल किया जाता था. इस विदी में, रोगी द्वारा कुछ दवाओं के ध्विये को सूंग लिया जाता है. Question 5. What was probably due to the influence of Jainism and Buddhism? संभवता, Jain धर्म और बौध धर्म के प्रभाव का कारण क्या था? Answer. Due to the influence of Jainism and Buddhism, probably the hospitals for animals were built because of the emphasis of these religions on non-violence. Jain धर्म और बौध धर्म के प्रभाव के कारण, शायद जानवरों के लिए अस्पताल, अहिंसा पर इन धर्मों के जोर के कारण, बनाई गए थे. Question 6. Which epoch-making discoveries were made in the field of mathematics in ancient India? Answer. The epoch-making discoveries made in the field of mathematics in ancient India were of 0 sign, decimal place value system, use of minus sign, and use of letters, of alphabets in algebra, to denote unknown quantities. प्राचीन भारत में गनित के क्षेत्र में की गई युगांतर कारी खोजे, शून्य चिन्ह, दशमलव स्थान मान प्रणाली, रिन चिन्ह का उप्योग, और बीज गनित में अग्यात राशियों को दर्शाने के ये, अक्षरों के चिन्हों का उप्योग थी. Question 7. Which figure formed the basis of enumeration in ancient India? प्राचीन भारत में गन्ना का आधार कौन सी आक्रिती थी? Answer. 10. Formed the basis of enumeration in ancient India. 10. प्राचीन भारत में गन्ना का आधार था. Question 8. Which was the smallest unit of time known to ancient Indians? 10. प्राचीन भारतियों में ग्यात समय की सबसे छोटी एकाई कौन सी थी? Answer. The smallest unit of time known to ancient Indians was approximately 1 17th part of a second. 10. प्राचीन भारतियों में ग्यात समय की सबसे छोटी एकाई, एक सेकंड का लगभग सत्रहवा हिस्सा था. Question 9. Why were the discoveries of Darwin not able to make such a turmoil in India? Darwin की खोजे, भारत में इतनी उथल पुथल क्यों नहीं मचा पाई? Answer. The ancient people of India had a sound knowledge of science. Their sense of time and space was very vast. Therefore the discoveries of Darwin were not able to make such a turmoil in India. भारत के प्राचीन लोगों को विज्ञान का अच्छा ग्यान था. समय और स्थान की उनकी समझ बहुत विशाल थी. इसलिए Darwin की खोजे, भारत में इतनी उथल पुथल नहीं मचा पाई. आगे आपको केस टॉपिक पर विडियो चाहिए? आप हमें कमेंट बॉक्स में लिखकर बता सकते हैं. तब तक के लिए, रखिए अपना ख्याल, मिलते हैं एक और नई विडियो में. जय हिंद!